होता क्या है इस पर्व में कि सबसे पहले तो इस सामान, बहुत सारा सामान वामान खरीदते हैं, जाते हैं, महिलाएं जो होती हैं, पुरुष भी व्रत रखते हैं। और इस व्रत का उद्देश्य जो होता है वो मन्नत मांगना होता है, मनौती मांगना होता है। आपने सुना होगा बौद्ध मार्ग में, चूंकि बिहार जो है बौद्ध मार्ग का केंद्र रहा है, जैन मार्ग और बौद्ध मार्ग का ये केंद्र रहा है बिहार। महावीर का जन्म बिहार में हुआ। अब Buddha ने पूरा गया का तो आपने कहानी ही सुना होगा कि वहां पे उन्होंने पूरे ज्ञान का पहली बार जो संचार किया था, घूम घूम के अपने प्रश्नों के उत्तर खोजे थे, तो उन्होंने बिहार को उनको कहा गया ज्ञान प्राप्ति का स्थान कहा गया, बुद्ध गया। तो ये गढ़ रहा है। अब इसी Buddha और महावीर के गढ़ में आ, जो स्तूप बनाए जाते थे, स्तूपों की परंपरा थी। तो एक छोटा छोटा स्तूप होता था, उन छोटे छोटे स्तूपों को कहते थे वोटिव स्तूप। क्या कहते थे? वोटिव स्तूप। हिंदी जब आप ट्रांसलेशन कीजिएगा उसका, तो इसका मतलब निकलेगा मनौती स्तूप। क्या निकलेगा? मनौती स्तूप। तो यहाँ पे जो छठी मैया में ये जो जाते हैं ये लोग, तो इनको पता नहीं है क्योंकि भारत में बौद्ध मार्ग तो खत्म हो गया, लेकिन इनको ये चीज जरूर पता है कि मन्नत मांगनी है। तो ये क्या करते हैं, छोटा छोटा स्तूप बना देते हैं। ये जितने घाट होते हैं, आप आप में से जो भी लोग बिहार, यूपी से या अन्य राज्यों से भी होंगे, वो देख रहे होंगे कि आज की शाम को सब लोग गए होंगे घाट पर और फिर कल सुबह जाएंगे सभी लोग। ये आप फोटो देख रहे होंगे, नदी किनारे जाते हैं लोग, नदी को प्रकृति पूजा, जो प्रकृति है उससे जुड़ा। अब बौद्ध मार्ग ये आप लोगों को पता ही है कि ये पूरी तरह से प्रकृति से जुड़ा हुआ है। ये कहता है इस धम्म सनंतनो, यानी कि ये सनातन धर्म है, ये सनातन धर्म है या धम्म है, मतलब ये प्रकृति से जुड़ा हुआ है, जैसे पहले था वैसे आज ही आ रहा है। तो पब्लिक जो है पूरा काम कर रही है उन्हीं का, बस उस वो चूंकि बौद्ध रहे नहीं है और बौद्धों में प्रचार करने वाला नहीं है, लोगों के बीच में घुस घुस कर बताने वाला नहीं है शिक्षाओं को, जो Buddha और उनके अनुयायी पहले किया करते थे वो संख्या कम हो गई है। आज के जो बनते लोग हैं उन पर बड़ी जिम्मेदारी है कि वापस अपने लोगों से घर घर में घूमे। भाई Buddha की क्या शिक्षा थी कि आपको हर घर परिवार में जाना है, घुसना है और वहां से आपको चाहे भिक्षा के नाम पे या जिसकी जिसके नाम पर आपको लोगों से जुड़ना है। Buddha की ये शिक्षा थी, आपको लोगों से जुड़ना है। और बहाना क्या उन्होंने बनाया कि भाई उसे चले जाना, रिक्वेस्ट करना कि भैया हमको खाने के लिए थोड़ा सा खिला दो हमको, वो कहोगे ना तो उसी बहाने आप उससे बात कर पाओगे, ऐसे आप कैसे बात कर पाओगे किसी से। तो उन्होंने बड़ा एक अच्छा ये सिस्टम ईजाद किया था लोगों से जुड़ने का। देखिए अब देखें होता क्या है कि तो ये इस समय के जितने भंते लोग हैं उन पर बहुत जिम्मेदारी है कि भाई जाइए लोगों से मिलिए जुलिए, बताइए कि ये जो स्तूप बना बना के ये लोग मनौती मांग रहे हैं वो वास्तव में वोटिव स्तूप है। अगर अगर वो नहीं है तो फिर इनको बताना पड़ेगा कि भैया इसमें कौन सा ब्राह्मण का ही पर्व है। ये एकमात्र ऐसा पर्व है दोस्तों जिसमें ब्राह्मण जो है पूजा पाठ नहीं करवाता है।
इसमें आप देखें कि महिलाएं घर परिवार खुद से जाते हैं, नदी किनारे जाते हैं, वहाँ पे स्तूप बनाते हैं, जो चौराहा चौ, चौकोर स्तूप होता है, एक गोलाकार होता है, एक चौकोर होता है। तो ये चौकोर स्तूप बनाते हैं, स्टेप बाय स्टेप सीढ़ीदार बनाते हैं और फिर उसके चारों बगल बैठ के जो महिलाएं होती हैं गीत वगैरह गाती हैं और गाने के बाद से जो अ, अच्छा मैं आप लोगों को पहले ये क्लियर कर दूं कि ये तीन चार दिन का पर्व कैसे है, तब आपको और अच्छे से क्लियर होगा जो लोग इस पर्व को नहीं जानते हैं। तो उसमें क्या होता है कि लोग नहाए खाए होता है, नहाते खाते हैं और उसके बाद से सुबह में अ, अच्छा सा खाना, ऐसा खाना कि जिसको खाने के बाद से प्यास कम लगे, भूख कम लगे। लौकी वगैरह का जो सब्जी होता है, पंपकिन जिसको कहते हैं, पंपकिन मतलब कुछ लोग कद्दू समझते हैं और कुछ लोग अ, न- जो लौकी होती है वो समझते हैं। तो लौकी जो सब्जी होती है उसकी बनाते हैं और इस तरह से कुछ बना के और खा लेते हैं रात में, फिर सो जाते हैं। और फिर पूरा दिन जो है बिना जल के रहते हैं। फिर शाम को थोड़ा सा कुछ ऐसा खाना होता है, कुछ बनाकर खाते हैं, मीठे गुड़ वगैरह का हल्का सा खिचड़ी वगैरह। और फिर अगला दिन पूरे दिन व्रत होता है, कोई पानी वानी नहीं पीना है। और फिर शाम को आपको जाना है छठ किनारे, यहाँ पे और डूबते हुए सूर्य को अर्घ देना है, गीत उत गाते हैं और स्तूप के अगल बगल बैठते हैं ये लोग। और स्तूप के अगल बगल बैठकर और फिर क्या करते हैं कि अ, गीत वगैरह गाते हैं। और जैसे ही सूर्य डूबता है फिर ये लोग वापस घर चले आते हैं। अब इसमें क्या होता है कि अ, इसके बाद से फिर अगले दिन सुबह में भोर में ही सभी लोग फिर से दोबारा जाते हैं उसी छठ अ, जो जहाँ पे बनाए रहते हैं। आमतौर पर कोई तालाब हो या नदी हो उसी के किनारे बनाया जाता है। तो वहाँ पे जाते हैं, मनौती स्तूप के पास बैठते हैं, सभी लोग गीत वगैरह गाते हैं और वेट करते हैं कि सूर्य कब उगेगा। जब सूर्य उगता है तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जो पानी में जैसे सूर्य उदय होता है तो पानी में सारी महिलाएं घुस जाती हैं और घुसकर हाथ में कुछ कुछ अपना सूप वगैरह बनाती है। एक और बात ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इसमें अ, सभी महिलाएं सूप का प्रयोग करती हैं। किसी भी वर्ग जाति संप्रदाय की महिलाएं हों, सब महिलाएं जो हैं सूप का प्रयोग करती हैं। और जो सूप होता है वो जिसको अछूत लोग समझते थे अभी तक, एक जाति होती है जिसको लोग डोम कहते हैं, वो जातियां जो हैं बनाती हैं इन सूपों को और उसका लेकर इस्तेमाल करते हैं। तब इनको कोई छूत अछूत नहीं लगता है। आ- ऐसे तो बड़ा उसको समझते हैं कि ये बड़ा अ- अछूत है, नीचे जाती है। आ यहाँ पे देवी की पूजा करनी हो तो उसके ही हाथ का बना हुआ सूप लेके जाते हैं। और इसी तरह से जब शादियाँ होती हैं तो शादियों में भी ये लोग अ, जो अ, जिसको डोम ये कह रहे थे उसी जाति का बनाया हुआ एक और भी एक तरह का होता है, कोई सामान होता है, वो जरूरी होता है, उसी को लेकर ये शादी करने भी जाते हैं। तो वहां पे उसकी बड़ी रिक्वायरमेंट है। ऐसे जो है वो अछूत है। तो देखिए थोड़ी चालाकी देखिए इन लोगों की। तो उसको लेके जाते हैं, जैसे सूर्योदय होता है तो उसको ये दिखा के और अर्घ देते हैं। अब ब्राह्मणों ने इसमें एक चाल खेल दिया, सोचा कि भाई यहाँ तो लोग खुद से ही अपना पर्व त्योहार मना ले रहे हैं, हमारा तो यहाँ है नहीं। तो ब्राह्मण ने एक खेल दिया कि भैया चलो हमको आप लोग कुछ दान वान दे देना, हम जो है आपका लोटे से पानी जो है वो आपके आंचल में ऊपर से गिरा देंगे, अर्घ दिला देंगे सूर्य को देखते हुए। और कुछ लोग शुरू कर दिए। पंडित जो है उसने अपना धंधा शुरू किया। कुछ तो आप देखेंगे कि कुछ जगह जो है पंडित भी इसमें घुस गए हैं, कारोबार चला रहे हैं। अब बहुत जगह जो है घर का जो बेटा होता है वो अपनी माँ को अर्घ दिला देता है, ऐसे करता है। मतलब कुल मिला के ये एक नन ब्राह्मणिकल पर्व है जिसमें किसी ब्राह्मण का स्थान नहीं है और ये कर रहे हैं। बस ये लोग जानते नहीं हैं कि ये पर्व का जो जो सिस्टम है वो आया कहाँ से है, कहाँ से किन चीज़ों को ये काम कर रहे हैं। और इसको ये क्या समझ लेते हैं कि ये हमारी परंपरा है, पीढ़ी दर पीढ़ी लोग करते आए हैं और ये अपने को सभी लोग हिंदू भी समझते हैं। ये देखिए, बड़ा ध्यान से समझिएगा दोस्तों, ये सब लोग अपने को तथाकथित हिंदू समझते हैं या ब्राह्मणवादी समझते हैं और सुतूप रख कर जानते नहीं है कि ये सुतूप है, मनौती सुतूप है, अब मन्नत मांगते हैं उसके चारों तरफ दोस्तों। ये बड़ा एक गजब का चीज है इसमें। और देखिए पानी में, देखिए पानी में आपको दिख रहा होगा सुबह में शाम को भी सब पानी में घुस जाते हैं। ये सामान देखिए, ये ये इसमें आप सूप देख रहे होंगे, सूप में ये सारे सामान रखे गए हैं। ये केला है, इसमें आपको नारियल दिख जाएगा, इसमें आपको और भी बहुत सारे जितने भी फल होते हैं, इस समय जितने भी फल मिलते हैं, खट्टे फल, यहाँ तक कि आप देखें किसी भी पूजा पाठ में नींबू वगैरह नहीं चढ़ता है, इसमें नींबू का बड़ा वाला जो गागल होता है वो रख के ले जाते हैं। जरा सोचिए, किसी भी ब्राह्मणवादी पर्व त्योहार में नींबू प्रतिबंधित है। आपने सुना होगा उन्नीस सौ सत्तर पैंसठ में जो मूवी आई थी संतोषी माँ की मूवी, उसमें क्या दिखाया था लास्ट में कि संतोषी माँ कहती है कि देखो नींबू मत डालना, नींबू डाल दोगे तो उस बेचारी को पूरा शरीर में ही कोढ़ हो जाता है, पता नहीं क्या हो जाता है, वाइट दाग पेचेज होते हैं वो हो जाता है। फिर जो है जाके माफ़ी उफी मांगते हैं, फिर देवी माँ प्रकट होती हैं, उसका सही कर देती हैं। जबकि ये एक ऐसा पर्व है जिसमें कि देखें खट्टा जो सबसे फल होता है, जो नींबू का बड़ा रूप गागल होता है, बड़ा वाला नींबू, वही लेके जाते हैं लोग पूजा पाठ करने। इससे भी आप समझ सकते हैं कि ये नन ब्राह्मणिकल पर्व है। पर जो भी लोग मनाते हैं उनको ये पता नहीं है कि ऐसा वो क्यों कर रहे हैं और ऐसी चीज़ें किस में, किस मार्ग में ऐसी चीज़ें की जाती हैं, अलाउड है। आप मेरी बात को समझ रहे हैं ना? तो ये सारे फल वल और ये सारी चीज़ें लेके जाई जाती है। और देखिए इसमें ये सारी औरतें गई हैं, आप देखिए सारे फल पकवान वकवान जितनी भी चीज़ें हैं ये सारी ले जाई जाती है। नेचुरल चीज़ों को, जो प्राकृतिक चीज़ें हैं, उन चीज़ों को लेकर ये लोग छठ पर जाते हैं। और देखिए ये ये सारी फोटो जो है ये नेपाल की ली गई है। नेपाल में जनकपुर जो जगह है वहाँ की लिया गया है। ये इसमें देखें कि जब महिलाएं लाइन से यहाँ पे खड़ी हैं पानी में सूप लेकर, यही सूप जिसको मैं बोल रहा था कि जिसको अछूत कहते हैं, वो जाति बनाती है और उसी का उसी से ही खरीद कर ये लोग लेके जाते हैं। ये देखिए, यानी कि ये पर्व एक ऐसा पर्व है जिसमें ये भी दिखाया जा रहा है कि हम किसी उसको नीच नहीं मानते हैं, उसकी भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं, ये चीज़ दिखाया जा रहा है। और स्तूप भी मैं दिखाऊंगा कि ये कैसी स्तूप बनाते हैं। यहाँ पे किसी देवी वगैरह की किसी मंदिर उंदिर में जाने की व्यवस्था नहीं है, ये भी ध्यान दीजिएगा दोस्तों। आना किसी पंडित को बुलाकर कथा कथा कहलाया जाता है। महिलाएं खुद जो हैं अपने आंगन में शाम को, अभी जैसे शाम को गई नदी किनारे और वहां से जब आती हैं तो वहां पे वो बना लेती हैं। बाकायदे जो है सारी महिलाएं हर घर में जाती हैं और वहाँ पे गीत वगैरह खुद गा लेती है, किसी पंडा पंडित को नहीं बुलाया जाता है। और अब ये देखें सिंदूर की प्रथा भी चल पड़ी है इसमें। मुझे याद है जब मैं छोटा था तो कभी गांव वगैरह में गया था तो वहाँ पे देखा मैंने कि पहले महिलाएं जो हैं छोटा-छोटा सिंदूर लगाती थी। अब पिछले कुछ समय से मैं देख रहा हूँ कि जो ब्राह्मण परिवार की महिलाएं हैं वो पूरे नाक तर से लेके ऊपर तक लगाती हैं और बाकी की जो O B C S C S T की महिलाएं हैं वो इनका मुंह देखती हैं कि पंडिताइन कैसी कर रही हैं वैसे हम भी करें। अगला साल से वो भी नाक से लेके ऊपर पूरा सिंदूर छीट रही हैं, लगा दी। कॉपी करने की प्रथा है, देखते रहती हैं कौन क्या कर रहा है, अच्छा वो, और ये खुद से इन लोगों के मन में भ्रम बैठा हुआ है कि वो सो कॉल्ड ऊंची जाति के लोग हैं, वो जैसा करते हैं उन लोगों को ज़्यादा पता है देवी माता के बारे में, पर्व त्योहार के बारे में, तो वो नाक से खींच रही है, भाई ये भी नाक से खींचना शुरू कर दिए। तो इस तरह से जो प्रथाएं हैं पिछले आप देखें 40 50 60 70 सालों के अंदर में ये एक प्रथा शुरू हुई और धीरे धीरे आज देखें बिहार से निकल के, झारखंड से निकल के और आप देखें कि दिल्ली वगैरह से निकल के पूरे भारत में फैल चुकी है, विदेशों तक में फैल गई हैं। और जैसे करवा चौथ जिस तरह से फैला टीवी के माध्यम से, उसी तरह से ये छठ पर्व भी है, बहुत धूम धड़ाके से फैल रहा है। और राज्यों में तो वोट की नीति है, क्योंकि बिहारी लोग हमेशा हर राज्य में फैले हुए हैं, तो वहाँ की सरकार सोचती है कि इसी बहाने छठ उठ की छुट्टी वुट्टी दे देंगे, आधे दिन की एक दिन की, और चूंकि जाम कर देते हैं ना, पूरा पब्लिक ही नदी किनारे जाता है, वहां से जो रोड जा रहा होगा पूरा जाम हो जाएगा, शाम को जाम कर देगा, सुबह में जाम कर देगा, पूरे लोग भर जाते हैं ना। एक भी सिंगल आपको बिहारी नहीं मिलेगा जो छठ पर्व में छठ घाट पर न जाता हुआ मिले, छठ पूजा ना मनाता हुआ मिले। मतलब वो कुछ सुनेंगे भी नहीं। आप उनको कितना भी समझा दीजिए कि भैया ये ये तुम जो है ये जो पर्व मना रहे हो यार नॉन ब्राह्मणिकल पर्व है, तो सोचो तो सही कहाँ से आया, क्या इसके हिस्ट्री, कोई मतलब नहीं है। हमें मन्नत मांगना है, मनौती मांगना है, भाई ये स्तूप बना के, मनौती स्तूप बना के और उसकी पूजा पाठ करने पहुंच जाते हैं। कुछ तो अब ऐसी प्रथा इन लोगों में चल गई है मन्नत की कि कोई लेटते हुए जाता है, कोई पूरा रोड साफ करते हुए जाता है, कोई नंगे पैर जाता है।
देह छिल गया, बदन छिल गया, अब जा रहे हैं मन्नत मांगने। कोई मन्नत मांग रहा है कि मेरा बेटा नहीं हुआ है, बेटा हो जाए, कोई बेटी, बेटी तो खैर कोई माँगता ही नहीं है। बिहार में वैसे भी बेटियों की संख्या बेटों से ज़्यादा ही है। <clears throat> बिहार एकमात्र ऐसा स्टेट है, और भी स्टेट होंगे जहाँ पे लड़कियों की संख्या लड़कों से बहुत ज़्यादा है। अब ज, अब पिछले समय से शायद बराबर हुआ हो या कम हुआ हो, लेकिन इतिहास रहा है बिहार का कि हमेशा यहाँ लड़कियों की संख्या जो है लड़कों से ज़्यादा ही रही। तो ये चीज़ जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखें, ये ये नज़ारा आप देखिए, बीच में नदी वगैरह है, घाट के एक ही तरफ नहीं दोस्तों, दोनों तरफ मनाया जाता है। कोई भी पौंड हो आप चले जाइए या कोई नदी हो, किसी एक तरफ नहीं मिलेगा आपको, दोनों तरफ, उस साइड के भी आएंगे, इस साइड के भी आएंगे, नदी को पूरा घेर लेंगे। और पटाखे, अब तो पटाखे लोगों के पास पैसे हैं, पटाखे फोड़ रहे हैं, फोड़ फोड़ के पटाखे जो है पूरा नदी गंदा कर रहे हैं, पोल्यूशन फैला रहे हैं, किसको चिंता है, उसकी वो कोई परवाह भी नहीं करता है। वो पर्व है, मना रहे हैं, पैसे हो गए हैं तो फोड़े जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें चल रही हैं। और ये सारे लोग जो हैं यहाँ पे घाट वाट चल रहे हैं, इस पर तो इलेक्शन हो जाते हैं कि भाई जो पोंड है, जो नदी है, उसके नीचे कौन घाट बनाएगा, जो घाट बनाएगा उसको भैया हम वोट दे देंगे। ये सा, सारी चीज़ें तक चल जाती है। लोग घाट बनवा रहे हैं, बड़े बड़े घाट बन रहे हैं। एक दो दिन पहले सफाई उफाई करके सारे लड़के जो है बाकायदे मनौती स्तूप तैयार कर देते हैं कि भैया आइए यहीं पे मन्नत मांगेंगे लोग महिलाएं। और ये आप यहाँ पे चित्र देख रहे हैं, ये है कोसी, इसको कोसी कहते हैं। ये गन्ने का आप ये ईख देख रहे होंगे, ये गन्ना है, ईख भी कहते हैं इसको। और इसमें जो है जोड़े में ये लोग बनाते हैं, बारह चौबीस इस तरह से कोसी उठाते हैं। जिनके यहाँ किसी के यहाँ शादी हुई होगी, नई शादी हुई होगी, या कोई किसी ने मन्नत वगैरह मांगी होगी, तो ये लोग कोसी भरते हैं। गन्ना जो है, चूंकि ये भी फल है, प्राकृतिक चीज़ें हैं, तो इसको जो है इसके दिए हुए लगा लेते हैं और इसको सुबह में घर परिवार का जो पुरुष होगा वो उठा के ले जाएगा नदी किनारे तक। फिर वहाँ पे जो मनौती स्तूप होगा उसके चारों तरफ इसको फैला के बीच में मनौती स्तूप रहेगा और उसके चारों तरफ ईख ये लगा देंगे और महिलाएं खुद से गाना वाना गा के और पूजा पाठ, पूजा क्या मतलब जो भी गीत वीत गा के छठी मैया का वो कर लेंगी। वो उन्हें नहीं पता है कि ये Buddha का मनौती स्तूप है। और उन्हें लेकिन इतना जरूर पता है कि ब्राह्मणिक ब्राह्मण को यहाँ पे नहीं बुलाया पूजा पाठ करने के लिए दोस्तों। ये सबसे एक खास यहाँ पे आपको अनोखी चीज देखने को मिलती है कि पूरे पर्व त्योहार में किसी भी हिंदू जो गॉड गॉडेस हैं, चाहे विष्णु हो, चाहे चाहे दुर्गा काली हो या राम कृष्ण हो, या कोई भी हिंदू जो ब्राह्मणिकल जो गॉड है, उसको कोई भी याद नहीं करता इस पूरे त्योहार में।
यहाँ पे सिर्फ मनौती स्तूप होती है और वो जो डेट है, बौद्धों का जो कैलेंडर है, उस कैलेंडर का जो छठा दिन है, उसी छठ को ये लोग छठी देवी कहने लगे हैं। शायद ब्राह्मणवादियों ने ऐसा प्रचार कर दिया, देवी कहलाना प्र, प्रचार करवा दिया। हालांकि देव देवी और देवता ये सारे शब्द बौद्धों के ही हैं, लेकिन चूंकि पिछले पचास साठ साठ सत्तर सालों में शुरू हुआ है ये पर्व, तो ब्राह्मणवादियों ने इसको इस तरह से ढाला है, लेकिन तब भी पब्लिक जो है ब्राह्मणिकल सिस्टम को इसमें घुसपैठ नहीं करने दी है। तो ये जो आप यह देख रहे हैं, फिर इसको ले जाते हैं और इसी को ये मन्नत मांगना कहते हैं कि हमने मन्नत मांगी है। अब ये देखें, ये आपको एक स्ट्रक्चर दिख रहा होगा बौद्धों का, ये स्तूप है, गोलाकार स्तूप है। इसमें आप देख रहे होंगे स्टेप बाय स्टेप ऐसे उठा हुआ है। और यहाँ पे ये लोग जो बनाते हैं इसी तरह से चौकोर वाला भी बनता है। अब मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखाता हूँ। हाँ, एक और ख़ास बात है यहाँ पे कि जो कोसी भरते हैं तो कोसी भरने में ना हाथी का भी एक कुम्हार जो है वो तरह तरह के ये दिए घड़े बनाता है, उसमें हाथी का भी बनाता है। और बहुत जगह पे ये देखा जाता है। देखिए मैं ये पढ़ के आपको सुना देता हूँ यहाँ पे क्या लिखा है। अगर कोई व्यक्ति मन्नत मांगता है और वह पूरी होती है तो उसे कोसी भरना पड़ता है, यानी जो ईख का जो जोड़ा है बारह चौबीस इस तरह की चीज़ है, जोड़े में किसी कोसी भरना शुभ माना जाता है। सूर्य षष्ठी की शाम में छठी मैया को अर्घ्य देने के बाद घर के आंगन, छत या फिर नदी के किनारे पर कोसी की पूजा की जाती है। इसके लिए कम से कम चार या सात गन्ने का मंडप बनाया जाता है। लाल रंग के कपड़े में ठेकुआ, फल और कपाल केराव रखकर गन्ने के मंडप के ऊपर बांधा जाता है। उसके अंदर मिट्टी के बने हाथी को रखकर उस पर कलश रखकर पूजा की जाती है। ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मिट्टी के बने हाथी को यहाँ हाथी बनाया जाता है। सोचिए यहाँ गणेश उनेश नहीं है, हाथी बनाया जाता है। और आप सभी जानते हैं कि हाथी जो है वो बौद्ध मार्ग का सबसे जो पवित्र चीज कही गई है, एक पवित्र पशु माना गया है, वैभव का प्रतीक माना गया है, राजसी प्रतीक माना गया है। राजा महाराजा जो है हाथियों पर ही बैठकर लड़ाई करने जाते थे। हाथी को समृद्धि का प्रतीक माना गया है। इतना समृद्धि का माना गया कि उसका सर काट के इंसान पर लगाया गया। ये ब्राह्मणिकल सिस्टम जो है शुभ लाभ करवा रहा है, हर जगह गणेश गणेश करवा रहा है। उसने भी यहीं से कंसेप्ट चुनाया, क्योंकि हाथी जो है Buddha मार्ग का सबसे प्रतिष्ठित वो चीज है। तो यहाँ आप देखें कि कोई भी देवी देवता नहीं आया, आया कौन? तो हाथी आया, एलिफेंट यहाँ, और उसके ऊपर रहकर इसकी पूजा करवाते हैं। तो ये कुल मिला के आपने देखा कि ये एक ऐसा पर्व है जो छठी छठी पर्व है। और बिहार के लोग जहाँ पे जो Buddha और जैनों का जो गढ़ रहा है, वहाँ पे आज भी मनौती स्तूप की पूजा हो रही है। नाम बदल दिया गया है और लोगों ने इसको ब्राह्मणवादी ढंग से पूजा पाठ कर रहे हैं, लेकिन ब्राह्मण का इसमें कोई नामो निशान नहीं है। उसी तरह से प्राकृतिक रूप से लोग पूजा पाठ करते चले आ रहे हैं। जरूरत है लोगों को इसका असली इतिहास समझाने की।
अब यहाँ पे आप ये देखें, ये मैंने यहाँ पे एक तस्वीर लगाई है, इसमें आप देख रहे होंगे ये ये मनौती स्तूप है दोस्तों। ये मनौती स्तूप जो है वहाँ पे बनाया जाता है छठ के घाट पे, और ये स्तूप जो है जिस तरह से गोलाकार और चौकोर जो होता है उसी आकृति में बनाया जाता है। और देखें इस तरह की जो प्रतिमाएं होती हैं, इस तरह का जो स्तूप बनाने की परंपरा है चौकोर टाइप का, ये कई जगह पर पाया गया है। जैसे अहिछत्रा में पाया गया जो बौद्धों का स्तूप बनाया गया था, और भी बहुत जगह पाया गया है। तो ये सारी स्तूप जो है नदी किनारे पाए जाते हैं। ह्वेनसांग जब आए थे सेवेंथ सेंचुरी में, तो उन्होंने क्या लिखा कि जो सम्राट हर्षवर्धन थे उन्होंने दस हजार स्तूप बनवाए थे गंगा नदी के किनारे। अब सोचिए गंगा नदी के किनारे दस हजार स्तूप बनवाना, इसका मतलब कि वो इसी मनौती स्तूपों की बात कर रहे थे कि ये बहुत पुरानी परंपरा थी, नदी किनारे इस तरह की स्तूप बनाने की परंपरा बौद्धों की बहुत पुरानी। यही कारण है कि आज भी ये बिहार, यूपी और कई अन्य राज्यों में जिंदा है, मनाई तो जा रही है, बस लोग एक्चुअल थोड़ा सा इतिहास गड़बड़ हो गए हैं, लेकिन इतना पता है कि इसमें ब्राह्मण का कोई रोल नहीं है। समझ रहे हैं? आ किसी देवी देवता को इसमें नहीं घुसने दिया जाता है। आप दिवाली मनाते हैं तो दिवाली में ये कहानी आपको जोड़ देते हैं कि देखो राम आया, कृष्ण आया, तो वो हो गया, तो दुर्गा काली हो गई, सब में जोड़ते हैं ना। चाहे रामनवमी का कहानी हो तो भी राम घुसेड़ देगा, दुर्गा घुसेड़ देगा, कृष्ण का कुछ घुसेड़ देगा, सब में। लेकिन ये एक ऐसा पर्व है कि ये चाह के भी किसी देवी देवता को नहीं घुसेड़ सके हैं दोस्तों। इससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये कितना विशुद्ध रूप से भारत का जो, जो सम्यक मार्ग था उस ट्रेडिशन से जुड़ा हुआ यह पर्व है। अच्छा, इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो भाषा वैज्ञानिक हैं और जो बौद्ध मार्ग पर उनका गहरा रिसर्च है, उन्होंने अपना एक ट्वीट किया, उस पे वो लिखे थे छठ घाट पर सिरसौता बनाया जाता है, इसी को बोलते हैं सिरसोप्ता। यह मनौती स्तूप है। देखिए इनका भी मानना है कि यह मनौती स्तूप है और किसी भी महिला जो जाती हैं इसके चारों बगल जो बैठ के महिलाएं जो गीत वगैरह गाती हैं, दरअसल इसे मन्नत ही मांगती हैं। ये भी ध्यान दीजिएगा, इसीलिए इसको मनौती स्तूप कहा जाता है। और इसीलिए यहाँ पे न कोई हनुमान है, न कोई रामकृष्ण है, कुछ भी नहीं है, सिंपल एक स्तूप बनाया जाता है। और क्या है, सिरसोप्ता जो है वह श्री स्तूप का लोक रूप है। आप जानते हैं कि बौद्ध मार्ग में लौकिक ही रूप होता है, कोई परलौकिक नहीं होता है। ये कोई ब्राह्मण धर्म की तरह या किसी अन्य धर्म की तरह आसमानी कुछ भी नहीं होता, जो होता है इसी लौकिक ही होता है। तो ये कहते हैं ये यही लौकिक रूप है या लोक रूप है। सिरसौता की ये तस्वीरें हैं। तो उन्होंने एक ट्वीट जारी करके ये चीज दिखाया है। इससे भी आप लोगों को अनुमान लग गया होगा कि देखें जो इतिहासकार लोग हैं, जो भाषा वैज्ञानिक हैं, उनका भी मानना यही है। अच्छा, इसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया है, वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
उसमें वो कहते हैं कि छठ मूल रूप से बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश और नेपाल के तराई क्षेत्र का पर्व है। और नेपाल के तराई क्षेत्र आपको पता ही है, आज जो Buddha Buddha का जो लुम्बिनी वाला जो क्षेत्र है, Buddha का जो जन्म हुआ था रास्ते में, वो क्षेत्र आज की डेट में नेपाल में है। उस समय जम्बूद्वीप में था, लेकिन आज की डेट में नेपाल में है। तो वहाँ के क्षेत्रों में भी ये मनाया जाता है, इससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं। और देखें, ये पूरा इलाका वही है जहाँ गौतम Buddha पैदल घुमा करते थे। सुन लीजिए ध्यान से। आश्चर्यजनक रूप से छठ के प्रसाद के रूप में जो ठेकुए या अघरवट्टा बनाए जाते हैं, ये आप देख रहे हैं ठेकुआ वगैरह, और वहाँ पे खास्टा ठेकुआ ये सब बनाया जाता है, खजूर बनाए जाते हैं। तो वहाँ पे ये आप ध्यान से फोटो को देखेंगे तो इसमें देखें धम चक बनाया गया है। गिन लीजिए, काउंट कर लीजिए, one two three four five six seven eight, आठ जो ये बनाया गया है, जो तीलिया होती हैं उस तरह का अष्टचक जो बनाया जाता है, धमचक जो बनाया जाता है, वो आज भी ये लोग उस पर उखाड़ते हैं। अब पीपल का जो पत्ता जो Buddha मार्ग का प्रतीक है, वो पीपल के पत्ते भी इस पर बनाए जाते हैं। ये देखिए इस चित्र, ये पकवान जो बनाए जाते हैं, मतलब वहाँ तो वैसे तो सारे फल ले जाए जाते हैं, चाहे खट्टा हो या मीठा, और उसके साथ जो पकवान बनते हैं उस पर भी जो प्राकृतिक Buddha मार्ग का जो प्रतीक है धमचक, और ये ये सारे परिवार वाले आज भी बनाते हैं, चाहे वो किसी भी फैमिली से हों, चाहे वो सो कॉल्ड अपने को अपर कास्ट कह रहे हों या सो कॉल्ड अपने को लोअर कास्ट कह रहे हों, सब लोग इसी तरह के पकवान बनाते हैं। बस ये लोग जानते नहीं हैं भारत का असली इतिहास कि भाई यहाँ पे जो है ये जो Buddha मार्ग है उसी का ये मनौती स्तूप है, उसी से मन्नत मांगने सभी लोग जा रहे हैं। बस ये एक्चुअल हिस्ट्री भूल गए हैं। आगे वो लिखते हैं कि उस पर पीपल पात और धमचक की छाप होती है। तो देख लीजिए आप यहाँ पे धमचक और पीपल पात वगैरह ये सब बनाए जाते हैं। तो बिहार के जो भी लोग हैं वो इस चीज को देखें, समझें कि ये भारत का इतिहास है, ये भारत की हिस्ट्री है, और हम लोग जाने अनजाने में या कोई भी देश प्रदेश हो, सभी लोग मना तो रहे हैं, बस एक्चुअल हिस्ट्री जो है वो नहीं जान। अब कुछ लोग कहेंगे कि यहाँ पे क्या इस पर्व त्योहार को मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए आज की डेट में। ये तो था हिस्टोरिकल पॉइंट कि चलो मना रहे हैं, भले ही नॉन ब्राह्मणिकल है, लेकिन ठीक है, सम्यक मार्ग से जुड़ा हुआ पर्व है, तो क्या आज की डेट में इसको मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए, ये सवाल है। आपको क्या लगता है साथियों, क्या आप बताना चाहेंगे?